दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है और ये जो खुशखबरी है वैकेंसी को लेकर एक लाख तीस हज़ार पदों पर। जी हाँ दोस्तों, एक लाख तीस हज़ार पदों पर केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल में भर्ती को लेकर ऑफिशियल नोटिस। चलिए देखिए इस फॉर्म को कौन कौन फिलअप करेंगे, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, फॉर्म भरने के लिए मिनिमम एज मैक्सिमम एज कितना चाहिए, सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए ऑफिशियल नोटिस देखिए। सबसे पहले तो यहाँ से आप एएनआई का ट्वीट देखिए। यहाँ पर आप देखिएगा तो अभी कुछ ही घंटे पहले न्यूज़ एजेंसी एएनआई के माध्यम से ट्वीट करके बताया गया और साथ ही आगे आपको ऑफिशियल नोटिस भी दिखाने वाले हैं, कितना क्या पोस्ट है, कौन कौन किससे क्या फॉर्म फिलअप करेंगे, सभी चीज़ों के बारे में आपको बताने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखिएगा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स यानी कि गृह मंत्रालय, और यहाँ पर देखिएगा हैज इशूड यानी गृह मंत्रालय की ओर से एक नोटिफिकेशन इशू किया गया है रिगार्डिंग देखिएगा तो रिक्रूटमेंट फॉर अराउंड 1.30 लाख। तो यानी दोस्तों एक लाख तीस हज़ार पदों पर भर्ती के बारे में चलिए यहाँ पर देखिए। और पोस्ट देखिएगा तो ये कांस्टेबल का पोस्ट है यानी सिपाही का पोस्ट है और इसमें देखिएगा तो नोटिफिकेशन को भी अटैच किया गया है। तो चलिए यहाँ पर आप टाइम भी देख सकते हैं, आज ही सुबह में आठ बज के इक्कीस मिनट ए एम में ट्वीट करके बताया गया है। तो ये तो हो गया दोस्तों एक लाख तीस हज़ार पदों के बारे में। अब चलिए इस फॉर्म को कौन कौन फिलअप करेंगे, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, फॉर्म कब से कैसे क्या फिलअप होगा, सभी चीज़ों के बारे में आपको ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं। यहाँ पर देखिएगा भारत का राजपत्र, तो ये गजट में प्रकाशित किया गया है और यहाँ पर देखिएगा तो सभी चीज़ों के बारे में बताया गया है। केंद्रीय सरकार यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल अधिनियम उन्नीस सौ उनचास में इसमें संशोधन किया गया। और ये जो पोस्ट है दोस्तों केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के अंतर्गत समूह ग का पोस्ट है। यहाँ पर देखिएगा ड्यूटी तकनीकी ट्रेड में कॉडर भर्ती 2010 को इसमें संशोधित किया गया, साधारण ड्यूटी के पद कांस्टेबल का। इसके बाद अन्य चीज़ों के बारे में यहाँ पर आप देखिए तो एक एक करके सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर होने वाला है। आगे पोस्ट डिटेल्स के बारे में भी बताया गया, महिला के लिए कितना पोस्ट है, पुरुष के लिए कितना पोस्ट है। तो संक्षिप्त नाम देखिएगा यहाँ पर तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल कांस्टेबल साधारण ड्यूटी यानी जनरल ड्यूटी, ssc gd की जो भर्ती आती है तो आप देखिएगा कि ये जनरल ड्यूटी का ही पोस्ट रहता है, समूह ग भर्ती नियम 2023। इसके बाद देखिएगा तो पद की संख्या, वर्गीकरण सारा कुछ यहाँ पर बताया गया है। तो भर्ती की पद्धति, आयु सीमा के बारे में आप देखिएगा तो अन्य चीज़ों के बारे में एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में बताया गया है। और यहाँ पर देखिएगा तो यदि कोई व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं है तो पोस्ट के एलिजिबल नहीं होगा। तो पहला कंडीशन तो यही है कि भारत का नागरिक होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो एक एक करके देखिए, कांस्टेबल साधारण ड्यूटी यानी कि जनरल ड्यूटी एसएससी के माध्यम से जो भर्ती दी जाती है जीडी का, ssc gd post name है तो जनरल ड्यूटी। और यहाँ पर पद की संख्या देखिएगा तो एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ उनतीस है, यानी कि one point three zero lakh, यानी कि एक लाख तीस हज़ार पोस्ट हुआ। और ये 2023 के अनुसार है। पुरुष का देखिएगा तो एक लाख पच्चीस हज़ार दो सौ बासठ और महिला का छियालीस सौ सड़सठ पोस्ट। कार्यभार के आधार पर परिवर्तन किया जा सकता है। इसके बाद वर्गीकरण में साधारण केंद्रीय केंद्रीय सेवा समूहगत ग्रुप सी का ये पोस्ट है और राजपत्रित नॉन गैजेटेड पोस्ट है। सैलरी में देखिएगा तो वेतन तीन का ये जॉब है, लेवल पे ले, पे स्केल लेवल थ्री का जॉब है, इक्कीस हज़ार सात सौ इसमें बेसिक सैलरी है। तो जब आप ज्वाइन कीजिएगा तो लगभग इसमें आपको बत्तीस तैंतीस हज़ार प्लस सैलरी बनने वाला है। इसके बाद ssc gd वाले पोस्ट में रिस्क अलाउंस अलग से दिया जाता है तो आपका लगभग पचास हज़ार सैलरी इसमें बन जाता है। और चयन पद या अपचयन पद तो यहाँ पर लागू नहीं होता है। इसके बाद देखिएगा तो सीधी भर्ती किए जाने वाले व्यक्तियों के लिए आयु सीमा, तो आयु सीमा के बारे में अठारह से तेईस वर्ष, तो मिनिमम एज जो चाहिए आपका फॉर्म भरने के लिए अठारह साल चाहिए। और ये कब से मांगा जाएगा तो जब फॉर्म दिए भराया जाएगा तो उसमें डेट रहेगा और ये कुछ दिनों में कुछ महीनों में भर्ती आएगी तो ये अगस्त से काउंट किया जाएगा, ज़्यादा उम्मीद है, नहीं तो जनवरी 2023 से भी काउंट किया जा सकता है। तो मिनिमम तो हो गया तेईस साल, मिनिमम हो गया यहाँ पर अठारह साल, मैक्सिमम की बात करें तो तेईस वर्ष है। अगर आप general category E W S category से आते हैं तो तेईस साल चाहिए, अगर आप बी सी बी सी से आते हैं तो तीन साल का छूट मिल जाता है। अगर आप ओ बी सी से आते हैं, B C B C Bihar में है, सेंट्रल में ओ बी सी है, तो अगर आप ओ बी सी से आते हैं तो तीन साल का आपको छूट, यानी कि छब्बीस साल आपका मैक्सिमम एज चाहिए। एस सी एस टी में पाँच साल का छूट है, तो इस तरह से देखिएगा तो अट्ठाईस साल अधिकतम उम्र का कंडीशन है, जो कि यहाँ पर भी बताया गया है। अनुसूचित जाति जनजाति के लिए पाँच वर्ष, अन्य पिछड़ा वर्ग ओ बी सी के लिए तीन वर्ष शिथिल की जा सकती है। इसके बाद देखिएगा तो आयु सीमा निर्धारित करने का निर्णायक तिथि वह होगी जो कर्मचारी चयन आयोग एसएससी विज्ञापित की जाए। तो यानी एसएससी के माध्यम से इस साल 2023 में दोस्तों अब तक के इतिहास में सबसे बड़ी भर्ती रहने वाली है ssc gd के माध्यम से। इसमें देखिएगा तो एक लाख तीस हज़ार तो सीआरपीएफ का ही पोस्ट हो गया। इसके बाद और अन्य आपको अच्छे खासे पदों पर भर्ती देखने को मिलेगा। इसके बाद है भूतपूर्व अग्निवीरों के पहले बैच के लिए ऊपरी आयु सीमा में पाँच वर्ष की शिथिल की जाएगी। तो यानी कि जो अग्निवीर में जिसका सिलेक्शन हो गया है उसको यहाँ पर छूट दिया जाएगा। इसके बाद भूतपूर्व अग्निवीरों के अभ्यर्थियों के लिए ऊपरी आयु सीमा में तीन वर्ष की शिथिल की जा सकती है। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो सीधी भर्ती किए जाने वाले व्यक्तियों के लिए अपेक्षित शैक्षणिक योग्यता, तो ssc gd का फॉर्म भरने के लिए मिनिमम एज का जो कंडीशन है दोस्तों टेंथ पास। अगर आप टेंथ पास है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं, बाकी और कोई कंडीशन इसमें नहीं है। देखिएगा तो किसी बोर्ड या विश्वविद्यालय से मैट्रिक या समतुल्य डिग्री आपको होना चाहिए। तो बस टेंथ पास है, परसेंटेज मार्क्स का कोई कंडीशन नहीं है। इसके बाद देखिएगा तो भर्ती के लिए उल्लेखित कांस्टेबल साधारण ड्यूटी के लिए यथाविहीन शारीरिक दक्षता परीक्षा और लिखित परीक्षा मार्क होना चाहिए। तो यानी कि आपको फिजिकल भी पास करना पड़ेगा, लिखित परीक्षा भी पास करना पड़ेगा।
इसके बाद देखिएगा यहाँ पर तो सीधी भर्ती द्वारा तो कांस्टेबल साधारण ड्यूटी के पद पर भर्ती के लिए दस प्रतिशत रिक्तियाँ भूतपूर्व अग्निवीरों के लिए आरक्षित होगी। तो यानी जिसका अग्निवीर में सिलेक्शन हो गया उन सभी के लिए दस प्रतिशत पोस्ट रिजर्व इसमें से रखा जाएगा। तो ये सारा कुछ आपको क्लियर हो गया। और अन्य बारों अन्य चीज़ों के बारे में आप देखिएगा तो इसमें कैसे क्या सिलेक्शन होगा, तो उप महानिरीक्षक या कमांडेंट अध्यक्ष होंगे, उप कमांडेंट सदस्य, सारा कुछ यहाँ पर है। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर भारत सरकार की ओर से नोटिफिकेशन जारी कर दिया है गजट के माध्यम से। सीटों की संख्या के बारे में देखिएगा तो एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ उनतीस है। अब ये वैकेंसी कब आएगी तो ssc gd के माध्यम से आपको ये भर्ती देखने को मिलेगा। एक लाख तीस हज़ार पद इसमें सीआरपीएफ से संबंधित ही हो गया। इसके बाद असम राइफल और अन्य मिला करके इस बार आपको अच्छे खासे पदों पर भर्ती देखने को मिलेगा और एसएससी के इतिहास में अब तक की सबसे बड़ी भर्ती रहने वाली है। तो इसलिए आप सभी अच्छे से तैयारी कीजिए। टेंथ का पास होना चाहिए तो ये भी अगस्त से मांगा जाएगा, कुछ दिनों में भर्ती आएगी। तो अगर इस साल भी आपका रिजल्ट आया है टेंथ का और आप अठारह साल कंप्लीट है तो बिल्कुल आप इस फॉर्म को भरने के लिए योग्य है। रही बात आप ये सोच रहे होंगे कि इसमें एग्जाम का पैटर्न क्या कुछ अपनाया जाएगा, तो ssc gd की ओर से एग्जाम लिया जाएगा। तो इसमें बीस क्वेश्चन जो है आपसे मैथ, इस पहले पच्चीस का पैटर्न था, बीस हो गया है। बीस क्वेश्चन मैथ से पूछा जाएगा, बीस क्वेश्चन रीजनिंग से, बीस क्वेश्चन आपको जीके से देखने को मिलेगा, बीस क्वेश्चन जो है यहाँ पर हिंदी इंग्लिश दोनों से है। या तो आप हिंदी बनाइए या इंग्लिश बनाइए, तो ये आपके लिए है। और अस्सी हो गया, इसी में से लगभग आप साठ क्वेश्चन बना लीजिएगा तो आसानी से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इससे कम पर ही सिलेक्शन इस बार होगा, लगभग पचास पचपन पर ही होगा, क्योंकि इतना अधिक सीट है इसलिए आपका आसानी से सिलेक्शन होगा। इसके बाद आपको फिजिकल टेस्ट देना है, मेडिकल टेस्ट देना है और फाइनली रूप से आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो यहाँ से सभी चीज़ों के बारे में आपको क्लियर हो गया। अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए। और दोस्तों अगर आप SSC GD previous year question देखना चाहते हैं, कैसे क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, और देखिएगा तो ये जो परीक्षा ली जाती है सीबीटी ऑनलाइन एग्जाम ली जाती है, तो जितने भी शिफ्ट का क्वेश्चन अगर आप डिस्कशन देखना चाहती हैं तो कमेंट करके बताइए। अभी से आप सभी को तैयारी में लग जाना है, जिससे भर्ती आएगी तो आसानी से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर भर्ती आएगी उस समय आप तैयारी में जुटिएगा तो फिर आपको ढाई से तीन महीने का ही समय मिलेगा और आप बेहतरीन तैयारी नहीं कर पाइएगा। तो इसलिए अभी से आपको तैयारी में लग जाना है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइए अगर आप सभी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो हम आप लोगों को उपलब्ध करवाएंगे वीडियो के माध्यम से डिटेल्स डिस्कशन के साथ।